हाई डियर स्टूडेंट, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करते हैं आपके अपने इस चैनल पर। और आज की इस video में हम क्लास टेंथ के mathematics में बात करेंगे surface area and volume से रिलेटेड। वहाँ पे क्या है, बहुत सारे सॉलिड हैं, उन सभी सॉलिड्स के फॉर्मूले पर बेस्ड बहुत सारे क्वेश्चन हैं। अगर आपको सभी फॉर्मूले एकदम क्लियर तरीके से क्लियर हैं, मतलब कहने का ये क्लियर यहाँ से क्लियर नहीं, आपके टॉपिक्स में जो भी कॉन्सेप्ट हैं वो क्लियर हैं, तो आपके क्या होंगे, सारे के सारे न्यूमेरिकल बहुत ही आसान तरीके से आसानी से सॉल्व हो जाएंगे। तो देखिए, सबसे पहला हम टॉपिक ले रहे हैं किसको, यहाँ पे राइट सर्कुलर cone को। तो राइट सर्कुलर cone क्या होता है, जोकर की जो टोपी होती है ना, बिल्कुल उसी के आकार की ये होती है। ये हमने क्या कर दिया, इस तरीके से ट्रायंगल बनाते हुए हम उस cone को बना देंगे। ये हो गया हमारा राइट सर्कुलर cone. इस राइट सर्कुलर cone का जो बेस होता है, उस जोकर के टोपी का जो बेस आप अगर देखें तो वो क्या होता है, एक सर्कल होता है, ठीक है। तो सर्कल का क्या होता है, वो कोई सेंटर भी तो होता होगा। ये हो गया क्या आपका, वो सेंटर हो गया। तो यहाँ से लेके यहाँ तक ये क्या होता होगा, रेडियस होता होगा। और ये जो वर्टिकल जो हाइट है वो यहाँ पे इस राइट सर्कुलर cone की क्या होगी, हाइट हो जाएगी। चलिए इसका नाम दे देते हैं, ए हो गया और ये बी हो गया और ये ओ हो गया। चलिए रेडियस are हो गया, हाइट एच हो गई, और ये स्लैंट हाइट होती है जिसे हम लोग क्या कहते हैं, तिरछी ऊंचाई कहते हैं, ठीक है। तो तिरछी ऊंचाई या फिर स्लैंट हाइट को हम लोग किससे डिनोट करते हैं, एल से। तो सबसे पहला चीज तो यहाँ ये बनता है कि जो स्लैंट हाइट है वो क्या होती होगी। तो आपके सामने ये क्या है, एक राइट एंगल ट्रायंगल है A O B. In right angle triangle A O B, चलिए हमने लिख दिया in right triangle A O B. ये क्या है भाई, 90 डिग्री के सामने साइड ओ बी हाइपोटेनियस होता है। तो यहाँ क्या मिलेगा आपको, A B square is equal to मिलेगा by Pythagoras theorem A O square plus क्या मिल जाएगा, ओ बी स्क्वायर। चलिए लिख दिया हमने। आप सभी ये जानते हैं कि समकोण त्रिभुज में पाइथागोरस प्रमेय को हम अप्लाई कर सकते हैं। कर्ण का जो वर्ग होता है शेष दो भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर होता है। तो ओ बी की वैल्यू कितना है, आर है, और ए ओ की वैल्यू कितनी है, एच है। तो चलिए H square plus R square हमने लिख दिया, A B is equal to sorry A B square, और ए बी की वैल्यू कितनी है, एल, तो L square is equal to इसको सीधा करते हैं R square plus H square, और एल इज इक्वल टू जब लिखिएगा तो ये सब कुछ हो जाएगा अंडर रूट में R square plus H square. ये आपका क्या है, पहला फार्मूला हो जाता है राइट सर्कुलर cone के लिए।
ये कौन सी फार्मूला है? वो ये फार्मूला है किसी राइट सर्कुलर cone की अगर स्लैंट हाइट आपको कैलकुलेट करनी हो, एल कैलकुलेट करनी हो, तो वो क्या होगी, under root R square plus H square होगी। यानी हाइपो यहाँ पे आपको बेस यानी रेडियस का स्क्वायर और हाइट का स्क्वायर का सम वैल्यू का स्क्वायर रूट, यानी त्रिज्या का वर्ग ऊंचाई का वर्ग का योग का वर्गमूल जो होता है वो क्या होता है आपका शंकु का या फिर राइट सर्कुलर cone का स्लैंट हाइट या तिरछी ऊंचाई। ये आपका पहला फार्मूला हो गया। दूसरे फार्मूले की बात करें तो यहाँ पे curve surface area की बात करें, अगर हम कहें जोकर की टोपी बनाने के लिए कितना एरिया उस पेपर की जरूरत पड़ी होगी, तो अगर उसको हम कैलकुलेट करना चाहें तो हम क्या कैलकुलेट करेंगे, pi R L, curve surface area, ठीक है। इसी को हम हिंदी में क्या कहते हैं, शंकु का वक्र, ठीक है, पृष्ठ। शंकु का Vakrpristh होता है curve surface area is equal to pi R L, ठीक है। पाई आप जानते हैं ट्वेंटी टू अपॉइंट सेवन होता है, अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन जो भी वैल्यू रहेगा रखेंगे। रेडियस आपके पास है ही, और एल क्या है, स्लैंट हाइट, कहीं कहीं आपको इस फॉर्म में भी वैल्यू रखने को मिल सकता है, R square plus H square के भी फॉर्म में। तो शंकु का ही हमने क्या बता दिया, Vakrpristh बता दिया या फिर curve surface area. शंकु अगर ये है आपका शंकु, तो चारों तरफ से जो बनाने में, अगर एग्जांपल ले हम इस तरीके का कोई टेंट बनाए, टेंट समझ रहे होंगे आप, टेंट को लगाना है जमीन पर, अगर इस शंकुआकार भाग पर, तो कितना कपड़े की जरूरत पड़ेगी वो बताएगा ये Vakrpristh यानी पाई आर एल बताएगा। अभी देखिएगा बेस यानी ये जो सर्कल है ना, उस सर्कल के एरिया को यहाँ नहीं इन्वॉल्व किया गया, लेकिन जब हम शंकु के total surface area की बात करेंगे तो वहाँ पे इसको यूज करते हैं। तो लिख दीजिए शंकु का संपूर्ण पृष्ठ लिखेंगे, ठीक है। संपूर्ण पृष्ठ की अगर हम बात करें या फिर कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल की बात करें या total surface area की बात करें तो कितना होगा भाई, पाई आर एल हम पहले से जान रहे हैं कि curve surface area होता है, और आधार क्या है, सर्कल है उसका, तो सर्कल का एरिया कितना होता है, रेडियस अगर आर है तो पाई आर स्क्वायर होता है। तो लिख दीजिए पाई आर स्क्वायर. यहाँ से आपका क्या कॉमन है, पाई आर कॉमन है, और एल प्लस आर आपका क्या हो जाएगा, फॉर्मूला शंकु का संपूर्ण पृष्ठ का। अब एक और बचता है शंकु के आयतन का फॉर्मूला क्या होता है। आयतन मतलब क्या होता है, उस जब उसमें कितना खाली जगह है, एक रूम है, उस रूम में जितना भी जगह होगा उस रूम का क्या होता है, आयतन होता है, वॉल्यूम होता है, या फिर धारिता होता है, या धारण करने की क्षमता होता है। एक लीटर का बर्तन है तो उसमें कितना पानी आएगा भाई, एक लीटर, एक लीटर उसका क्या है, धारिता है या फिर उसका आयतन है। तो यहाँ पे शंकु का आयतन वाला जो फार्मूला होगा वो क्या होगा, शंकु का आयतन, चलिए लिख दिया हमने आयतन या फिर वॉल्यूम, ये होता है बेलन के आयतन का एक तिहाई। बेलन का आयतन कितना हमने बताया होगा, पाई आर स्क्वायर एच होता है। तो one upon three pi r square h ये हो जाएगा क्या चीज, Shankuu ka aayatan. बेलन के आयतन वाले फार्मूले में पाई आर स्क्वायर एच होता है बेलन का आयतन सिलेंडर का, उसमें वन अपान थ्री से आप मल्टीप्लाई कर दो, वो बन जाएगा किस चीज का, Shankuu ka aayatan बन जाएगा। इस तरीके से आपका ये क्या होता है, राइट सर्कुलर cone बिल्कुल समाप्त हो जाता है सभी फार्मूले को लेकर के। अब हमको डिस्कस करना है क्या चीज, sphere यानी gola. अब आप सोचो सर्कल और गोले में क्या अंतर है। सर्कल आपका टू डायमेंशनल फिगर होता है, एक आप प्लेन पे सतह पे बनाते हो, लेकिन क्या एक फुटबॉल को आप किसी प्लेन पे बना सकते हो बिल्कुल क्लियर तरीके से? तो ये पॉसिबल नहीं है। वही चीज़ हम यहाँ पे भी जा रहे हैं बनाने, बना तो रहे हैं, ये क्या चीज़, एक sphere बना रहे हैं, लेकिन ये दिख कैसा लग रहा है, दिख कैसा रहा है, एकदम बिल्कुल सर्कल की तरह। फुटबॉल आपका क्या है, sphere है, क्या है वो, एक gola है। लेकिन एक आपका यही रिंग हमने बना दिया टू डी या किसी प्लेन पे, तो वो क्या है, सर्कल है। तो सर्कल में भी क्या होता है, सेंटर होता है, और वो सेंटर यहाँ क्या है, ओ है, और यहाँ उसका क्या होता होगा, रेडियस होता होगा। ठीक उसी तरीके से sphere में भी क्या होता है, सेंटर होता है और उसका रेडियस होता है। गोले का मतलब क्या, ऐसे बड़ा सा आकृति जिसमें आयतन हो, खाली जगह हो। लेकिन सर्कल में आयतन नहीं होता, उसमें खाली जगह नहीं होता, उसके पास केवल क्षेत्रफल होता है। लेकिन गोले के पास क्या है, अंदर अंदर जगह है पूरा। फुटबॉल के अंदर खाली जगह होता है ना, बिल्कुल वैसे ही अगर वो मिट्टी है बिल्कुल गोल सा, तो भी मिट्टी यूज हुआ होगा ना बनाने में, वो बड़ा सा gola, तो उसके भी पास क्या होगा, कोई ना कोई आयतन होगा। तो जो जिसके पास आयतन वो समझ लीजिएगा थ्री डायमेंशन का फिगर है वो। वैसे ही आपका ये जो वृत्त है वो टू डायमेंशन का होता है, उसके पास केवल क्षेत्रफल है। जिसके पास केवल क्षेत्रफल होता है वो टू डायमेंशनल का फिगर होता है। और यहाँ पे इसके पास क्या है, आयतन है, इसलिए इसके पास थ्री डायमेंशन का ये कॉन्सेप्ट लेकर के तैयार है बिल्कुल। तो ये क्या है, एक gola है। इस गोले की सेंटर क्या है, ओ है, और त्रिज्या क्या है, कैपिटल आर। तो अगर ये पूछा जाए इस गोले को चारों तरफ से किसी पेपर से ढकना है तो उसका एरिया कितना होगा, यानी उसका Vakrpristh कितना होगा, curve surface area कितना होगा। तो curve surface area का फॉर्मूला जो होगा C S A, curve surface area four pi r square होता है। किसी sphere का curve surface area या संपूर्ण पृष्ठ कितना होगा, फोर पाई आर स्क्वायर. तो आप याद रखोगे गोले का क्या चीज, संपूर्ण पृष्ठ या पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो लिख दीजिए पृष्ठीय क्षेत्रफल is equal to four pi r square. ये हो गया आपका गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल कहिए या संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल कहिए, क्योंकि वही उसके पास है, उसके अलावा और कुछ है ही नहीं। तो फोर पाई आर स्क्वायर हो गया। अब अगर इसके हम आयतन की बात करें, गोले का आयतन, तो आयतन की अगर हम बात करेंगे तो कितना होगा, four upon three pi r cube. ये हो जाएगा आपका गोले के आयतन का फॉर्मूला। अब अगर ये दो फार्मूले आप समझ चुके हैं तो अगर ये क्या हो, एक khokhla gola हो, मतलब कुछ मोटाई वाला हो, तो चलिए इसको हम बनाते हैं। गोले के अंदर गोला है, इस तरीके से हमने बना दिया गोले के अंदर। अब ये क्या हो गया, khokhla gola हो गया। एक रेडियस आपका ये हो जाएगा, इसको हम स्मॉल are कह दिए और इसको हम कैपिटल आर कह दिए। देख सकते हैं आप, स्मॉल are आपका छोटा सा त्रिज्या यानी spherical shell की हम बात करने वाले हैं, खोखले गोले की बात करने वाले हैं। अगर वो गोला बनाने में इतनी मोटाई का मटेरियल इस्तेमाल होता है तो उसका कितना वॉल्यूम होगा, इस टाइप का भी क्वेश्चन आपका बनता है। तो कैसे निकालेंगे हम? अगर हम बात करें छोटे गोले, यहाँ बड़े गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल है, अब ये इसको हम बना देते हैं बड़े गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल फोर पाई आर स्क्वायर. तो छोटे गोले का भी तो लिख सकते हैं, छोटे गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल वो कितना होगा, रेडियस बदल जाएगा इस बार, four pi small r square हो जाएगा। ठीक, ये हो गया। अगर इसी के साथ साथ आयतन भी पूछ लिया जाए छोटे गोले का, चलिए इसको लिख देते हैं, छोटे गोले का आयतन is equal to four upon three pi small r cube हो जाएगा। अब हम ये जानना चाहें कि कितना मटेरियल इस्तेमाल होकर के ये बना होगा, उस spherical shell का वॉल्यूम कितना होगा। तो यहाँ पे खोखले गोले का आयतन लिखेंगे। अब हम खोखले गोले का आयतन कितना हो जाएगा ये हमको जानना हो तो बड़े गोले में से क्या करेंगे, छोटे गोले के आयतन को माइनस कर देंगे। बड़ा गोला उसमें छोटे गोले को माइनस करना है, तो क्या लिखेंगे, four upon three pi r cube minus four upon three pi small r cube. यहाँ से फोर अपान थ्री आपको देख रहे होंगे पाई के साथ कॉमन हो गया, तो capital R cube minus small r cube, ये क्या हो जाएगा, यहाँ का फॉर्मूला हो जाएगा। तो ये तो हो गया आपका क्या चीज़, spherical shell से संबंधित बातें जितनी भी हो सकती थी हमने बता दिया। ये आपके इतने तरीके के फार्मूले spherical shell से बनते हैं। अब हमको पढ़ना है क्या चीज़, hemisphere.
या फिर क्या है वो ardh gola है। गोले को आधे पर से अगर काट दिया जाता, हंड्रेड परसेंट में से क्या कर दिया गया, फिफ्टी परसेंट काट के निकाल लिया गया। तो आधे पर से अगर हम काट देंगे, यानी उसके डायमीटर से उसको काट कर काट के अलग कर दिया गया, तो क्या बनेगा, एक hemisphere बनता है। तो उस hemisphere का हमको क्या कर, चलिए हमने क्या कर दिया, एक गोला फिर से बना लिया और इसमें हमने इसके डायमीटर को इस तरीके से ड्रा कर दिया और आधे भाग को हम काट करके अलग कर दिए। ये हमारा क्या बनने वाला है, एक ardh gola बन जाएगा। देख सकते हैं आपका ये क्या तैयार हो गया, एक ardh gola तैयार हो गया। इस अर्ध गोले का रेडियस वही होगा जो गोले का रेडियस था। चलिए हम कैपिटल आर कह दिए, इस अर्ध गोले का रेडियस हो गया। तो इसके पास दो तरीके का एरिया होगा, एक तो फ्लैट सरफेस, बिल्कुल ये वाला हिस्सा जहाँ पे ये है, ये तो फ्लैट सरफेस को हम प्लेन सरफेस को इस तरीके से सेट करके दिखाते हैं आपको। देखिए ये क्या होगा, एक अगर ये सॉलिड फॉर्म में था तो इस सॉलिड फॉर्म का ये कौन सा surface area होगा, ये बिल्कुल प्लेन surface area होगा। ठीक है, अगर वो फुटबॉल की जगह क्या हो, पूरा भरतू हो, अंदर कुछ मटेरियल भरा हो, तब अगर इसे आप काट देंगे, जैसे आप क्या करते हैं वाटरमेलन काटते हो, अंदर मटेरियल भरा रहता है ना खाने वाला, तो ये फ्लैट वाला सरफेस वही वाटरमेलन का सरफेस हो गया। तो वो क्या है आपका, एक सर्कल है ऊपर ऊपर से, तो इस सर्कल का एरिया कितना हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर हो जाएगा। याद रखिएगा, क्योंकि hemisphere का जो अपर सरफेस है वो एक प्लेन सरफेस है, और वो प्लेन सरफेस कैसा दिखता है, एक सर्कल की तरह दिखता है। उसका जो एरिया होगा वो कितना होगा, अगर रेडियस कैपिटल आर है तो पाई आर स्क्वायर हो जाएगा। और ये जो पोर्शन बचा हुआ है, पहले कितना था, total surface area four pi r square था, उसका आधा भाग ना ये बचा है, तो ये कितना हो जाएगा, टू पाई आर स्क्वायर हो जाएगा। जो ये व्हाइट वाला हिस्सा, कटोरे वाला हिस्सा नीचे से बचा हुआ है, वो कितना है, टू पाई आर स्क्वायर है। पहले कितना था, फोर पाई आर स्क्वायर था, जब कंप्लीट sphere था तब आधे पर से काट के अलग कर दिया गया तो कितना बचा, टू पाई आर स्क्वायर बचा। तो चलिए अब हम कैलकुलेशन करते हैं, पहले Vakrpristh निकाल देते हैं। अर्ध गोले का क्या चीज, Vakrpristh, अर्ध गोले का Vakrpristh, Vakrpristh मतलब कर्व सरफेस। तो curve surface area कितना, C S A equal to कितना हो जाएगा, टू पाई आर स्क्वायर हो जाएगा। मतलब ये जो कटोरे वाला भाग का एरिया होगा वो कितना होगा, टू पाई आर स्क्वायर हो जाएगा। अर्ध गोले का फिर से बात कर लें हम, अर्ध गोले का संपूर्ण पृष्ठ, कितना हो जाता है संपूर्ण पृष्ठ मतलब total surface area. Total surface area is equal to कितना हो जाता है, two pi r square plus pi r square. यहाँ का ये सब वैल्यू ऐड हो गया तो थ्री पाई आर स्क्वायर, ये हो जाएगा आपका total surface area. अब बात आता है किसका, वॉल्यूम का, आयतन का। तो चलिए इसको भी कैलकुलेट कर देते हैं। अर्ध गोले का आयतन, आयतन कितना हो जाएगा, पहले कितना था भाई, four upon three pi r cube था, याद अगर करो आप तो यहाँ मिलेगा four upon three pi r cube, लेकिन हमको क्या करना है, उसका आधा करना है तो वन बाई टू से मल्टीप्लाई, तो ये कितना हो जाएगा, टू टू जा फोर, तो two upon three pi r cube. ये हो गया hemisphere का क्या चीज, वॉल्यूम यानी आयतन। तो अर्धगोले का आयतन का भी फॉर्मूला मिल गया। जितने भी आपके इसमें बन सकते थे फॉर्मूले, उन सभी फॉर्मूलों को हमने क्या किया, डिस्कस कर दिया। तो सॉलिड में आपके जो total surface area हो या फिर curve surface area हो, उनमें हमने डिफरेंस भी समझाया। तो जो कुछ भी इसमें हो सकता था उन सभी टॉपिक्स को हमने क्लियर कर दिया है। अब इसके बाद हम न्यूमेरिकल की बात करें। अगर ये आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर अपने दोस्तों में ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और उसी के साथ साथ हम इतना कहना चाहेंगे वीडियो पसंद आए तो कमेंट ज़रूर करें ताकि हम आने वाले कुछ और वीडियो में और अच्छे से आपको समझा सकें, बता सकें। तो मिलते हैं इसी प्रकार के कुछ और वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, बाय बाय।